तो हेलो दोस्तों आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने दमालंकीत में आज हम कुछ डीटिल देने ओले साइटल की चैन के बारे में दोस्तों की चैन होती है किस कारण से उतरती है कुछ कारणब बता Bevölker करें गाइँ तो सबसे पहरा कारण हम आपको बता देते जैसे कि आप देख सकते हैं यह से सयकल क चैन है कि उसका उतरने का क़रंदकि क्या है यह फ्रैट्विल है दोस्तों यह देख सकते और यह चैन है तो चैन जो है जब अधिक धिली हो जाती है तो देख सकते इस तरीके से दंते छोड़ने लगती है इससे क्या होगा चैन सिलिफ होगी और आपकी चैन उतर जाएगी तो जदी आपकी चैन धिली है तो उसे टाइट करके देख लीजी तो आपका काम बन जाएग आपकी चैन नहीं उतरेगी दोस्तों ये देख सकते कितनी दिली है तोосili poray देख सकते हैं जनसे येज़ हमाइब में ह verbessा dia दsized सकते हैं senior क्यक्त पेला कारण तो ये है चैन टाइट कर लीजिए उसकता है इससे ही आपका समधान हो जाOike कि चैन उतरनी बंद हो जाए दूसरा कारण में भी आपको बताएंगे दोस्तों इसकी चैन दूसरी सैकल हम आपको दिखाते हैं जिसकी चैन टाइट है देख सकते हैं इसकी चैन टाइट है तो यह बिल्कुल एकुरेट है इसमें कोई दिक्कत नहीं इसकी चैन नहीं उतरेग दोस्तों तो यह तो था पहला कारल जिसकी वज़े से चैन उतर जाती है टाइट कर लीजिए चैन आपकी नहीं उतरेगी और जो टाइट हो चीए जो दूसरा कारन दोस्तों यह देख सकते हैं दोस्तों जैसे कि हमारे चैन गेर के दंते हैं यह चोटे बड़े हो जाते हैं यह तो इस बात का आप ध्यान रखें जो आपके चैन गेर है उसके दंते देख लेजिए इस तरीके से छोटे बड़े तो नहीं है यदि छोटे बड़े हैं तो उस कारण से भी चैन आप टाइट कर लेंगे फेर भी आपकी चैन उतरेगी दोस्तो ये भी में कारण हो सकता है दोस में तेज जाता है धंते स्याफ हो जाते हैं ज wrenchstart घर की द्रट तया वस वजय से भी रखेंप हमनें आपको बताइएं फु्सक्राइएं डोस्तों नीच्सरा वीडियो में आयूल को सेर स्च्राइब लाइक ज़रूर करें दोस्तों और हमारी वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद